गुर्देव भगवान की जय एक बहुत ही अच्छे भक्त थे ब्राम्हर देवता वो प्रतिदिन येकादसी ब्रत करते थे और बगल के सिव मंदिर पर भोले नात का दर्शन करते थे जो भी शंत मात्मा होते थे उनका दर्शन करते थे उसके बाद अपना घर में आके द्वादसी के दिन पारण वगएरा जो भी करते थे उनकी पत्नी भी बहुत ही भक्त थी दोनों पती पत्नी साथ में जाते थे वर्स की अंतिम एका दसी थी और दोनों लोग द्वादसी के दिन भगवान का दर्शन करने के लिए पती पत्नी जा रहे थे पत्नी थोड़ा पीछे चल लही थी पचास कदम पती उनके आगे थे ब्राम्हर देवता जब आगे पहुँचे तो सोने का बहुत ही सुन्दर हार अंगुठी से भरा एक पर्स वहीं गीरा पड़ा था आधा सोना बाहर दिख रहा था आधा अंदर था ब्राम्हर ने सोचा कि हमने तो लोभ नहीं है लेकिन पत्नी देखेगी तो उसे लोभ हो जाएगा वो ले लेगी और मेरा एकादसी ब्रत जो है वो खंडित हो जाएगा तो क्यों न इस पर माटी डाल दे पंडी जी को वह सोना दिखाई दे रहा था और उस पर माटी डालने लगे अपने पैर से खुरेत खुरेत करके कि ढग जाएगा पत्नी के मन में लोभ नहीं आएगा हम लोग अपना ब्रत में सफल हो जाएगे हो सकता है भगवान परिच्छा लेते हैं क्योंकि जब साधक की साधना फली भूत होने वाली होती है तो रिध्धी सिद्धी प्रेरही बहुभाई बुद्धी लोभ दिखावई आई होई बुद्धी जो परम सयानी तो माया नाना तरह की रिध्धी सिध्धी देती है, लोव प्रलोभन देती है कि साधक भजन से हट जाए और इसी तरह में उलज जाए लेकिन जो कृपा प्राप्त गुरू के सिस्षे होते हैं वो इन सब चीजों से धीरे धीरे दिखेगा कि वो हैं लेकिन मन से उनके प्रती आसकती नहीं होगी उन वस्तुओं से तो तब तक नह से खुरेद खुरेद के मिट्टी बालू का रेत उस सोने पर डाल रहे थे पंडी जी पत्नी पहुँच गई पत्नी उनसे भी बड़ी भक्त निकली वो तो सोच रहे थे कि पत्नी मेरी लो भी होगी लेकिन उसने कितना सुन्दर जबाब दिया बोला अरे पती देव इमाटी पर माटी आप क्या डाल रहें चलिए माटी पर माटी मट डालिये भोले नात को जल धारने का समय हो रहा है मात्मा जी के सत्संग का शमय हो रहा है चल के दर्शन कीजिए सत्संग सुनिए ये माटी पर माटी मत डालिए पंडी जी अपनी पत्नी को दंडवत किया बोले तुम तो मेरी भी गुरू निकली हमें तो यह सोना नजार आ रहा था लेकिन तुम्हें माटी नजर आ रही एक भजन भुई भहुत प्रचलित है सब लोग गाते हैं सुनते हैं कि सजधजकर जिस दिन मौत की शहजादी आएगी ना सोना काम आएगा ना चादी आएगी तो जब साधक का मन भक्ती में लग जाता है तो दुनिया की हर वस्तु उसे माटी ही दिखती है क्योंकि सब कुछ माटी है जब ये सरीर ही माटी है भवान ने कहा अरजुन ये आत्मा अभिनासी है लेकिन सरीर नस्वत है आब्रम्ह भोना लोका पुनरावर्तिन अरजुन तो ये धात्मिय कहां से सोना चादी हो सकती है यह भी माटी है ये सोना भी पंचभावतिक है सरीर भी पंचभावतिक है ये संसार भी पंचभावतिक है दुनिया की कोई भी वस्तु पहाड से लेके पानी तक जो भी वस्तुएं हैं सब पंच भावतिक हैं चाहे छितिजल पावक, गगन, समीरा, पंच, रचित, अति, अधम, सरीरा ये सब पंच भावतिक हैं इसलिए इन पंच भावतिक चीजों पर जो भी भवत होते हैं उनकी नजर नहीं होती वो दुनिया के नजर में लगेगा कि ये सोना है ये चांदी है ये देख रहे हैं वो देख रहे हैं लेकिन वो जब भी देखेंगे तो उसकी नश्वर्ता को वो शाधक देखता है इसलिए पंडी जी ने अपनी पत्नी को ही गुरु बना लिया और गय भगवान का दर्शन पूजन किया आरती किया सत्संग सुना और उसके बाद आ गए तो संतोस धन सबसे बड़ा धन है हय धन गजधन बाजधन और रतन धन खान जब आवे संतोस धन शवधन धूरी समान इसलिए इस संसार में वही सुखी है जो संतोसी है और संतोस वही करशकता है जो भगवान की भक्ती सुबह, साम, दस मिनट, बिश मिनट, भजन, चिंतन करेगा गीता राम चरित मानस पढ़ेगा उसके अंदर संतोस आएगा और जब संतोस आगया तो उसकी नजर में भगवान से बड़ा धन, राम नाम से बड़ा धन, कुछ भी नहीं होगा इसलिए हमारे महापुर्शों ने कहा भी कि संसार में वहीं धन है और वहीं धनवनता है जिसके पास राम नाम हो, कबिरा सबजग निर्धना, धनवनता नहीं कोई, धनवनता सोईजानिहों, जहराम नाम धन होई इसलिए एकादसी का मतलब होता है, एकादसी एक मन बसकर सेवं हो जाए, सोईब्रत कर फल पावई, आवा गमन नसाए, जब मन की दसा एक हो जाती है, एक प्रमात्मा में यह मन लग जाता है, अभी यह अनन्त दसाओं में भटक रहा इसकी दसा अभी अनन्त है अभी यह रुक नहीं रहा है लेकिन जब भजन चिंतन करते करते इसकी दसा एक परमात्मा में लग जाती है यह अभी दसानन बना हुआ है जब भजन करके अधसरत बन जाता है तो एका दसी एक मन बसकर सेवं जाई जब मन बश में हो जाता है तो सोई ब्रत कर फल पावई आवा गमन नसाई तो फिर उस ब्रत का फल है कि आवा गमन से संसार के वंधन चक्रशे जीव को मुक्ती मिल जाती है इसलिए पंडिताईन ने कहा क्या माटी पर माटी डाल रहे हैं पती देव क्योंकि उनकी मन की दसा एक हो चुकी थी ब्रत का मतलब होता है प्रतिग्या ब्रत का मतलब होता है द्रिनता ब्रत का मतलब होता है टेक टेक से साधक लग जाएगा तो कुछ भी संभव है गोश्वामी जी ने कहा कि शाधन ता कठिन है मन ही टिकता नहीं इसलिए मन को टिकाने का ये ब्रत उकवास सब तरीके हैं और वास्त्विक ब्रत है कि मन की दसा को एक कर देना वह होगा भजन से इंड्रिय शैयम से इसलिए चलते फिरते उठते बैठते सोते जागते जब ऐसा रहेगा तो संसार में मन को परता दिखने लगेगी फिर उसके सामने सोना होगा चांदी होगा कुछ भी होगा सुंदर इस्तरी होगी कुरूप इस्तरी होगी सब कुछ उसको माटी नजर आएगा क्योंकि सब पंच भọnतिग है सब का एक न एक दिन बिनास होगा इसलिए चलते फिरते उठते बैठते नाम जपनें धीरे धीरे एकादसी की अवस्था में आप पहुंच जाएंगे, बोलिए स्री सद्गुल देह भगवान की जय।